Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर टू, लेक्चर नंबर एट। थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है तो कई सारे लेक्चर्स के बन रहे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आज हम लोग देखने वाले हैं किसके बारे में, local anaesthetics. Local anaesthetics सब लोग जानते होंगे, छोटे मोटे इंजेक्शन लगा देते हैं हम लोग, जैसे मुंह में लगा दिया। ज्यादातर ये एनेस्थेटिक हमारे माउथ में ही काम आते हैं, बहुत सारी मुंह की प्रॉब्लम होती है, तो वही पर्टिकुलर हिस्सा सुन्न हो जाता है जहां वो लगाएंगे, चाहे ऐसे लगा दें या इंजेक्शन लगा दें, तो वही हिस्सा सुन्न होगा, पूरी बॉडी पर असर नहीं पड़ता है। इसी को क्या कहते हैं, लोकल। लोकल मतलब जिस एरिया में लगाया वही एरिया सुन्न पड़ेगा, दूसरा कोई एरिया सुन्न नहीं पड़ेगा। तो सिंपल, इसकी तो कहानी खत्म। <laughs> ठीक है, तो आओ देखें जरा क्या कह रहा है। कह रहा है local anaesthesia anaesthetics Alice are drugs which upon topical application, which upon topical application, जिसको हम लोग टॉपिकली अप्लाई करेंगे जब, ठीक है ना, जिसको हम लोग टॉपिकल अप्लाई करेंगे, टॉपिकल मतलब ऊपरी तरीके से, और लोकल इंजेक्शन, या हम उसका क्या लगाएंगे, लोकल इंजेक्शन लगाएंगे, या हम उसका क्या लगाएंगे, लोकल इंजेक्शन, ठीक है ना। Cause reversible loss of sensory perception. देखो रिवर्सिबल लिखा है, रिवर्सिबल मतलब वापस आ जाएगा। लॉस ऑफ सेंसरी परसेप्शन, जहां पे लगता है सुन्न पड़ जाता है, ना कुछ चोटी चोट लगती है ना कुछ होता है, लेकिन वो रिवर्सिबल है, थोड़े दिनों बाद, और थोड़े दिन बोल रहा हूं, कुछ देर बाद वो वापस से रिकवर हो जाएगा। खास करके स्पेशली ऑफ पेन, यानी कि दर्द नहीं होता है, in a restricted area of the body, उस खास हिस्से में जहां वो इंजेक्शन हम लोग अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो लोकल एनेस्थीसिया क्या है, जिसको हम अप्लाई करते हैं जब, या उसका इंजेक्शन लगाते हैं, तो reversible loss of sensory perception क्या होता है, reversible loss of sensory perception. Sensory जैसे सेंसरी न्यूरॉन थे तो वहां पर क्या सेंसरी न्यूरॉन वहां से मैसेज लेके नहीं जा पाएंगे। बात समझ में आ गई। They block generation and conduction of nerve impulse. बात समझना, देखो अगर न्यूरोह्यूमोरल ट्रांसमिशन अच्छे से पढ़ लिया है, उसके सारे स्टेप समझ में आते हैं, तो ये स्टेप खटाक से समझ में आ जाएगा। जनरेशन, नर्व इंपल्स कैसे जनरेट होती है और कैसे कंडक्ट होती है, याद आया? नर्व इंपल्स कैसे जनरेट होती है, प्लस माइनस वाला कॉन्सेप्ट, कैसे जनरेट होगी और कैसे कंडक्ट होगी at any part of the neuron. किसी भी न्यूरॉन के पार्ट में जो न्यूरॉन इंपल्स का जनरेशन और कंडक्शन क्या हो जाता है, ब्लॉक कर दिया जाता है। अब ये बात जिसने न्यूरोह्यूमोरल ट्रांसमिशन यानी कि लेक्चर नंबर वन अच्छे से समझ लिया है, बहुत इजीली ये बात समझ में आ जाएगी।
With which they come in contact, है ना, जिसके भी वो टच में आते हैं, without causing any structural damage, structure में कोई डैमेज नहीं करेंगे, यानी कि न्यूरॉन के स्ट्रक्चर में कोई भी डैमेज नहीं करेंगे। Thus not only sensory but also motor impulses are interrupted. Sensory और मोटर, है ना, बात समझ रहे हो, सेंसरी जो इंपल्स हमारी आती है, मोटर जो हमको इंडिकेशन देते हैं कि काम करो, दोनों ही क्या होते हैं यहाँ पर इंटरप्ट हो जाते हैं। इसीलिए हमारा यहाँ पर क्या है, जिस हिस्से में वो लग जाता है इंजेक्शन, उस हिस्से पे हमारा कोई भी जोर नहीं रहता है। Okay, interrupted when L A is applied to mixed nerve, ठीक है, अगर किसी मिक्स्ड नर्व में लगा दिया है जो सेंसरी और मोटर दोनों है तो उसका भी इंटरप्ट कर देगा। Resulting in muscular paralysis, muscular paralysis मतलब रिलैक्स हो जाएगी, उस पर वो किसी भी टाइप का रिस्पॉन्ड नहीं करेगी। And loss of autonomic control as well. Autonomic मतलब ऑटोनॉमिक के दो पार्ट होते हैं, सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक, दोनों इसे क्या हो जाएगा यहाँ पर लॉस हो जाता है। तो देखो यहाँ शब्दों का खेल है सारा, जो शब्द बोल दिए जाते हैं अब तो उसको कहाँ से कैसे समझना है। ऑटोनॉमिक कंट्रोल, ऑटोनॉमिक कंट्रोल क्या होगा, तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का कंट्रोल, ऑटोनॉमिक कंट्रोल मतलब ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का कंट्रोल यहाँ पर खत्म हो जाता है। तो ये यहाँ पर हम इसकी डेफिनेशन है, चाहे तो ये लिख के भी छोड़ सकते हैं या दोनों लिख देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा डेफिनेशन जब आती है। अब क्लासिफिकेशन की बात करें अगर हम लोग, तो देखो जरा क्लासिफिकेशन में क्या है हमारे पास। अब देखो जरा क्लासिफिकेशन, यहाँ पर दो टाइप से क्लासिफाई कर दिया है, इंजेक्टेबल जिसको इंजेक्शन दे सकते हैं और सरफेस जिसको हम एज ए क्रीम की तरह सरफेस पर लगा सकते हैं। तो इंजेक्टेबल में शॉर्ट ड्यूरेशन, छोटे ड्यूरेशन वाले, इंटरमीडिएट ड्यूरेशन और हाई पोटेंसी यानी कि लॉन्ग ड्यूरेशन, या फिर लो पोटेंसी, हाई, मीडियम पोटेंसी और हाई पोटेंसी के तरीके से हम लोग इन तीनों में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। देन सरफेस एनेस्थीसिया में क्या आते हैं, सॉल्युबल और इनसॉल्युबल। कौन आ जाते हैं, सॉल्युबल और इनसॉल्युबल, जो घुल जाएंगे, जो घुलेंगे नहीं। अब यहाँ पे तुम्हें नाम याद करना है, प्रोकेन, क्लोरोप्रोकेन, लिडोकेन, पायरिलोकेन, ठीक है, टेट्राकेन, ब्यूपिवाकेन, ठीक है, डाइब्यूकेन, यहाँ पे नाम कोकेन, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे कोकेन, लिडोकेन, देखो ये बता दूं मैं, बेंजोकेन, ठीक है, और यहाँ पे लिडोकेन, प्रोकेन, ये पहले वाले तो सबके याद ही करने हैं, इसमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जो नॉर्मली ये कहीं ना कहीं कोकेन, लिडोकेन, बेंजोकेन, ठीक है, ये कहीं ना कहीं नाम तुम लोग कहीं ना कहीं देख लोगे अपने जब दवाइयों से तुम्हारा सामना होगा। बात समझ में आई? तो यहाँ पर अब ये तो पार्ट क्या होगा हमारा याद करने वाला, इसको याद करने का तरीका मैंने बताया। सबसे पहले हेडिंग याद करते हैं, फिर नीचे के अंदर के एक एक दो दो ड्रग याद करते हैं। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। फार्माकोलॉजिकल एक्शन की बात करें तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बात ऑटोमेटिक क्लियर है, लोकल एनेस्थीसिया है, तो फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या होगा, तो एक तो इसका लोकल एक्शन हो जाएगा, लोकली क्या इफेक्ट डाल रहा है वो हमको पता ही है। क्लिनिकली यूज्ड एलए जिसको हम दवाई के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं, हैव नो और मिनिमल लोकल इरिटेंट, कोई मतलब खास लोकल इफेक्ट नहीं डालते हैं या इरिटेशन भी नहीं करेंगे, है ना। एंड ब्लॉक कर देते हैं सेंसरी नर्व एंडिंग, जो सेंसरी नर्व होते हैं उनके एंड को ब्लॉक कर देते हैं। Nerve trunk, neuromuscular junction, ganglionic synapse and receptor, इन सबको भी ब्लॉक कर देंगे। That is those structure which function through Increase Na plus permeability, क्योंकि जब Na की परमेबिलिटी बढ़ेगी तभी तो क्या होगा, कंडक्शन होगा। तो जहां जहां ये कंडीशन होने की संभावना होती है वो सारे स्ट्रक्चर को ये क्या कर देंगे, ब्लॉक मार देते हैं। They also reduce release of acetylcholine from motor nerve ending. साथ साथ में इनका ये भी एक काम होता है कि ये एसिटाइल कोलिन के रिलीज को भी क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। ये इनका लोकल एक्शन इफेक्ट है, जब दिया जाता है तो ये इफेक्ट आते हैं। अब इन केस चलो मान लिया किसी तरीके से क्या हुआ, वो एब्जॉर्ब हो गया और हमारे ब्लड में चला गया। बात समझ में आई? अल्टीमेटली जाएगा क्या ब्लड में जाके, तभी तो बॉडी से बाहर निकलेगा। बॉडी से बाहर कैसे निकलेगा, इसको इंजेक्शन दे दिया है, ठीक है ना। Any LA injected or applied locally is ultimately absorbed, ultimately, ultimately absorbed and can produce systemic effect. Ultimately आखिरकार वो एब्जॉर्ब हो जाएगा और ब्लड में चला जाएगा, यानी कि सिस्टेमिक इफेक्ट क्रिएट करेगा। डिपेंडिंग ऑन द कंसंट्रेशन, उसका कंसंट्रेशन कितना है प्लाज्मा के अंदर, उसके हिसाब से वो क्या करेगा, अपना इफेक्ट शो करेगा। तो देखें जरा यहां पर सेंट्रल नर्वस सिस्टम की अगर हम बात करें तो कह रहा है all local anaesthetics are capable of producing a sequence of stimulation followed by depression. सभी के अंदर क्षमता होती है कि शुरुआत में वो क्या करेंगे, सीएनएस को स्टिमुलेट करेंगे, ठीक है, स्टिमुलेट एंड then depression. तो यहां पे लिख सकते हैं हम लोग, सबसे पहले क्या करते हैं, ये स्टिमुलेट करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, डिप्रेशन हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कोकेन, जो मैंने बताया था, ठीक है ना। कोकेन की अगर मैं बात करूं यहां पर, कोकेन कहां था हमारा, सॉल्युबल वाले के अंदर, ठीक है ना। कोकेन कहां था हमारे पास, सॉल्युबल वाले के अंदर था हमारे पास। तो देखो यहां पर क्या है, cocaine is a powerful CNS stimulant causing in sequence euphoria. Euphoria होता है पागलपन, एक तरह से एक्साइटमेंट बहुत जबरदस्त वाला है ना, euphoria, excitement, mental confusion, restlessness, tremor. क्या होगा शुरुआत, देखो सीक्वेंस आ रहा है, सबसे पहले एकदम पागलपंथी चढ़ेगी, एकदम जोश आएगा, फिर कंफ्यूजन होना स्टार्ट होगी, रेस्टलेसनेस, बेचैनी होना स्टार्ट होगी, ट्रीमर एंड ट्विचिंग, हाथ पैर फड़केंगे और मतलब है ना, इसमें कांपना स्टार्ट हो जाएंगे, कन्वर्जन, ऐठन हो जाएगी, अनकॉन्शियसनेस, बेहोशी छाएगी, respiratory depression, depression, respiratory depression का मतलब है सांस लेने में दिक्कत आने लगेगी, death in a dose dependence manner, ठीक है ना, और फाइनली क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। तो ये बता रहा है कि किस तरीके से अगर इसको हम डोज हाई कर देंगे तो कोकेन हमारे बॉडी पे कुछ इस तरीके से इफेक्ट डालता है। तो ये रहा हमारा कोकेन का इफेक्ट और ये रहा बाकी सबका इफेक्ट। जनरली स्टिमुलेट करके डिप्रेस करता है, कोकेन पहले एक्साइट कर देगा और अल्टीमेटली डेथ लेके आएगा। डेथ हो क्यों जा रही है, क्योंकि यहाँ पे रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो गया। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन मतलब लंग्स ने काम करना छोड़ दिया, लंग्स को फूलना है, पिचकना है, फूलना पिचकना, वो ठंडी पड़ गई, नशा हो गया उसको, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो <coughs> रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो गया ये। तो ये इसका क्या था, सीएनएस का इफेक्ट था। नेक्स्ट देखिए अगर हम लोग तो क्या बोलता है ये, the early neurological symptoms of overdose. अगर ओवरडोज हो रहा है तो उसके जो अर्ली न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स है विद लिडोकेन, अब बात कर ली किसकी, लिडोकेन की, and other clinically used LAs are circumoral numbness. Circumoral होता है होंठों के आसपास, होंठों के आसपास नंबनेस, सुन्नपन आ जाएगा। Abnormal sensation in the tongue, tongue में झंझनाहट सी आएगी, सेंसेशन लगेगी, चक्कर जैसा आएगा, ब्लर्ड विजन हो जाएगा, धुंधला दिखाई देगा। देन है तुम्हारे पास टेनिटस फॉलोड बाय ड्राउजीनेस, ठीक है ना, tinnitus then followed by drowsiness, फिर डिस्फोरिया एंड लिथार्जी, आखिरी में लिथार्जी आलस जैसा आएगा और सोने का मन करेगा, ठीक है। At high dose all neurons are inhibited and flattening of waves in the EEG is seen. High dose पे सभी के सभी न्यूरॉन क्या होती है, इनहिबिट हो जाती हैं और flattening of waves in the EEG is seen. अब ये ईईजी यहाँ पर डिटेल में नहीं जाएंगे, वेव्स इतना ध्यान रखेंगे, जो वेव्स हो जाती है वो कैसी हो जाती हैं, फ्लैट हो जाती हैं। तो अब चाहो तो इसको यहाँ से हटा सकते हो। अब यहाँ से देखो तुम्हें करना क्या है, कैसे याद रखोगे। सीएनएस में पहला स्टेप स्टिमुलेंट डिप्रेशन पहला हो गया। दूसरा स्टेप में क्या करोगे, कोकेन, कोकेन ले लिया, कोकेन का इफेक्ट लिखा। देन सेकंड नंबर पे क्या आ जाएगा, यहां पर अपने पास क्या था, लिडोकेन। क्या है अपने पास, लिडोकेन। तो यहां क्या लिखोगे, लिडोकेन लिख करके उसका इफेक्ट लिख दोगे। तो इस तरीके से तुम लोगों को देना। लिडोकेन क्या कर रहा है, circumoral numbness, then abnormal sensation in the tongue, dizziness, blurred vision. जो याद हो जाए इजीली समझ में आ जाए उनको लिख दोगे, जो समझ में नहीं आए, कम समझ में आए उनको छोड़ दोगे। इस तरीके दो का हो गया ये। देन सीएनएस का खत्म हो गया। हार्ट के ऊपर की बात कर लें, एलएज आर कार्डियक डिप्रेसेंट। लो कहानी यहां खत्म हो गई अगर छोड़ना चाहो तो, बट आगे आते हैं। But no significant effect are observed at conventional doses. जो हम डोज लेते हैं उस डोज में हमें कोई खास असर दिखता नहीं है, बट ये सी हार्ट को क्या करते हैं, कार्डियक डिप्रेसेंट होते हैं। बात समझ में आई। ब्लड वेसल की बात करें तो ये क्या करते हैं, फॉल इन बीपी। तो कितना आसान है याद करना। तो अब यहां पर देखो तुम लोग क्या करोगे, चीजों को धीरे धीरे कंपैरेटिव भी पढ़ना स्टार्ट करोगे। बताऊंगा मैं कंपैरेटिव कैसे करोगे। फिलहाल तो धीरे धीरे इनको याद करना स्टार्ट करो। लोकल एनेस्थीसिया का क्या है, ठीक है, इसका क्या है, कंपैरेटिव का मतलब क्या है, हम लोग आगे जाकर कंपेयर करेंगे कि ऐसे कौन कौन से केस है जहां बीपी फॉल हो जाता है, हार्ट बीट बढ़ती है घटती है, अगर कंपेयर करने की कंडीशन होगी तो, जिससे कि याद करना, ठीक है ना। तो यहां पर क्या है, तुम लोगों को अपना दिमाग लगाना है कि हम लोग चीजों को याद कैसे करें ज्यादा से ज्यादा। डोज की बात कर लें तो डोज में देखो वही है, यहाँ पे हमने ग्रुप वाइज तोड़ दिया, जिनके अंदर ईस्टर पाया जाता है, ठीक है, और जिनके अंदर एमाइड्स पाए जाते हैं। ईस्टर वाले कौन होते हैं, क्लोरोप्रोकेन, प्रोकेन, कोकेन, टेट्राकेन। और एमाइड्स के अंदर लिडोकेन, मेपिवाकेन, पायरोलोकेन, ब्यूपिवाकेन और रोपिवाकेन। अब यहाँ पर क्या है, इनकी डोज देखें अगर मिलीग्राम पर केजी में 12 12 3 3, ठीक है। इसमें क्या 4.5 4.5 8 3 3, ये 7 है विद एपिड्यूरल एनेस्थीसिया। एपिड्यूरल क्या होता है अभी हम देखेंगे उसको, एपिड्यूरल भी एक टाइप की एनेस्थीसिया है, ठीक है। तो 7 अगर दे देंगे तो एपिड्यूरल एनेस्थीसिया हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, ये ड्यूरेशन ऑफ आवर है। अब यहाँ पर ये रटने वाला काम है, यहाँ पर हम कुछ कर नहीं सकते हैं, थोड़ा सा दिमाग लगा लेंगे कि अच्छा ये जो ईस्टर वाले हैं क्लोरो प्रो, क्लोरो और प्रो, ये बारह बारह हो गए, ठीक है। लीडो मैपी ये 4.5 4.5 हो गए। इस तरीके से इसको किस तरीके से याद करोगे, इसका और कोई दूसरा तरीका नहीं है। आगे आते हैं, आगे देखते हैं क्या बोल रहा है, इंडिकेशन फॉर लोकल एनेस्थीसिया। अब इसको यूज कहां कहां पर हमको करना है, तो देखो any surgical press, surgical pressure can be anticipated to be painful, है ना। एनी सर्जिकल, इसको हटा देते हैं, एनी सर्जिकल, ठीक है, डैट कैन बी एंटिसिपेट, यानी कि सोची जा सकती है कि उसमें दर्द होगा for the patient, requires are local anaesthesia following following are the indication. मतलब अच्छा ये जो सर्जरी सर्जरीज होती है छोटी मोटी होती है, मान लो कोई छोटी सी गांठ है, है ना, दांत उखाड़ना है, तो जो छोटी मोटी सर्जरी है उनकी बात कर रहा है। ऐसी सर्जरी जिनमें एंटिसिपेटेड है कि पता है कि दर्द होने वाला है, हम वहां पर क्या कहेंगे, लोकल एनेस्थीसिया का इस्तेमाल कर लेंगे। और उसके कुछ इंडिकेशन मतलब कहां कहां है वो दे रखा है। अब शुरुआत में तुम लोगों को बता दूं, शुरुआत में जो इंडिकेशन दे रखे हैं ना, सारे के सारे किसके हैं, दांतों के हैं, ठीक है। दांत का निकलना, दांत का रूट और जो होता है उसको हटाना, जिंजिवाइटिस इसमें जो मसूड़े होते हैं उसको काटा जाता है, पेरिडोंटल सर्जरी अंदर जाके होता है, पल्पेक्टोमी ये भी मसूड़ों के लिए रहता है, काटना रहता है। ये सारी जो दिक्कतें हैं, किसी मसूड़ा काट रहे हैं, किसी में अंदर जाके दांत के अंदर का जड़ उखाड़ रहे हैं, तो ये जो एक्टोमी एक्टोमी है ना, ये ज्यादातर सब किसकी है, माउथ की प्रॉब्लम है। किसकी प्रॉब्लम है ये, माउथ की। इसमें दो चार याद कर लोगे। माउथ में कोई भी सर्जरी होती है छोटी मोटी, अलग अलग सर्जरी के अलग अलग नाम है। जैसे मैंने बताया ना, दांत का उखड़ना, एपिस्टोमी, रूट का जो दांत की जड़ होती है उसको निकाल देंगे बिना दांत को छेड़े। पेरिडोंटल सर्जरी, दांत के किनारे पे जाकर गांठ जैसी रहती है उसको उखाड़ा जाता है। देन पल्पेक्टोमी होती है, एक पल्प जैसा बन जाता है मसूड़ों पे, उसको काटा जाता है, ठीक है। देन आता है छोटी मोटी बोन ग्राफ्टिंग होगी, इंप्लांट्स हो गए, दांतों में इंप्लांट्स भी होते हैं, जिंजिवोप्लास्टी हो गया, ठीक है ना, ये भी दांतों का हो गया। ट्रीटमेंट ऑफ जॉ फ्रैक्चर, जबड़े का फ्रैक्चर हो जाए, ठीक है, जिसमें छोटा करना है या वायरिंग डालनी है। Replacement of avulsed tooth, again दांतों वाली प्रॉब्लम आ गई। डेंटल सिस्ट, दांतों में गांठ आ जाए, दांतों मतलब जबड़े में या वहां पर। रिमूवल ऑफ ट्यूमर, छोटे मोटे ट्यूमर हाथ पैर से काट के निकालने हो। पेरिकोरोनाइटिस, रिमूवल ऑफ ओडोंटोन ओडोंटोम्स, ये भी दांतों का आ गया। Stitching and muco periosteal flapping, कोई चार याद कर लोगे जो तुम लोग इजीली याद कर सकते हो। देखो इजीली जो कौन कौन से रहेंगे, दांत का उखाड़ना, एपिस्टोमी, जिंजिवाइटिस होता है ना, जिंजवा, जो मसूड़े का प्रॉब्लम रहता है, ठीक है, वहां से जिंजिविक्टोमी आ जाएगा। पेरिडोंटल, दांतों के लिए डोंट भी इस्तेमाल होता है, तो पेरिडोंटल वर्ड याद रहेगा तुम लोगों को। और एवलोप्लास्टी, कोई भी चार याद कर लोगे, ठीक है ना, इसमें से जो तुम लोग इजीली याद रख सकते हो। यहाँ पे मैं सबके डायग्राम डालने की सोच रहा था, लेकिन सबके डायग्राम डालते तो ये बहुत बड़ा हो जाता, तो इसलिए मैंने यहाँ पे सबके डायग्राम नहीं डाले। तुम लोग चाहो तो यहाँ पे जो जो ये वर्ड दे रखे हैं उन वर्ड्स के डायग्राम गूगल पे डाल करके देख सकते हो कि एग्जैक्टली किस पार्ट को काट करके हटा रहे हैं, ठीक है ना। तो तुम लोगों को हेल्प हो जाएगी, इजीली समझ में आ जाएगा। चार पांच देख लेना, वो तुम लोगों को याद कर लेने, ठीक है। यानी कि छोटे मोटी सर्जरी है, ज्यादातर माउथ की होती है, बॉडी में कहीं और होती है, जहां पे हमें सुन्न करने की जरूरत पड़ती है, वहां पे हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। बात करें अगर हम लोग कॉन्ट्रा इंडिकेशन की, तो देखो कॉन्ट्रा इंडिकेशन में क्या है हमारे पास, एक्यूट एक्यूट इन्फेक्शन या inflammation at the site of puncture, avoid blocking inferior dental nerve, ठीक है। एक्यूट इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन, जहां पे हमें पंक्चर करना है, देना है इसको, वहां पे कोई इन्फेक्शन हो रखा है। Avoid blocking inferior dental nerve in patient with infection in floor of mouth और रेट्रोमोलर एरिया। अब ये थोड़ा सा क्या हो गया, हमारा मेडिकल टर्म आ गया। अवॉइड करो ब्लॉकिंग इंफीरियर डेंटल नर्व। अभी इंफीरियर डेंटल नर्व दांत में पाई जाती है। In patient with infection in floor of mouth, mouth का जो फ्लोर होता है, है ना, एक रूफ, छत और फ्लोर नीचे का जो हिस्सा है, ठीक है ना, तो अगर वहां पर इंफेक्शन है, ठीक है, avoid blocking inferior dental nerve, हमें इंफीरियर डेंटल नर्व को ब्लॉक नहीं करना है, यानी कि एनेस्थीसिया में नहीं डालना है। In patient with infection in floor mouth और रेट्रोमोलर एरियाज, ठीक है ना। तो जिन पेशेंट के अंदर क्या है, इंफेक्शन है फ्लोर माउथ में, हमें वहां डेंटल नर्व, जो इंफीरियर डेंटल नर्व है, उसको हम लोग क्या करेंगे, सुन्न नहीं करेंगे। जिनको हीमोफीलिया है या क्रिसमस डिजीज है या वॉन विलब्रैंड फैक्टर डिजीज है, वहां पर हम लोग इनका इस्तेमाल नहीं करते हैं। हाइपर सेंसिटिविटी है किसी को amide type of local anaesthetic या सनस्क्रीन या सल्फर ड्रग से, उनको हम लोग लोकल एनेस्थीसिया नहीं देंगे। स्ट्रोक्स एडम सिंड्रोम, ठीक है, अगर ये किसी को मौजूद है तो भी नहीं देंगे। वॉल्फ पार्किंसन सिंड्रोम है तो भी नहीं करेंगे। सीवियर हाइपरटेंशन है, अब देखो ये याद रहेंगे, ये सारे नाम तो तुम लोगों को क्या थोड़ा अजीब लग सकते हैं। Spinal deformities and neurological disorder, किसी को नसों की दिक्कत होती है और स्पाइन में दिक्कत है तो नहीं देंगे। लिवर डिजीज है तो नहीं देंगे। और special precaution in elderly with liver and renal disorder, यानी कि लिवर और रीनल डिसऑर्डर में नहीं देंगे। तो नीचे के चार तुम लोगों के लिए क्या है, एकदम आसान है, अरे वाह ये तो मजा आ गया। हाइपरटेंशन बीपी वाले को नहीं देंगे, स्पाइनल डिफॉर्मिटी वाले को नहीं देंगे, लिवर डिजीज वाले को नहीं देंगे और रीनल डिसऑर्डर किडनी के डिजीज वाले को नहीं देंगे। अब ऊपर से तुम लोग कुछ याद कर पाओ, हीमोफीलिया जो उसकी डिजीज होती है खून की, है ना, प्रॉब्लम होती है, तो हीमोफीलिया भी आ गया इसमें। बाकी अगर समझ में आते हैं तो ठीक है, अदरवाइज इनको क्या कर सकते हैं, हटा सकते हो। तो कोशिश ये करनी है जो तुम्हें अच्छे लगते हैं, समझ में आते हैं, उनको याद करो लिखने के लिए। बाद बाकी एक बार ये जरूर देख लेना, यहाँ पे वॉल्फ पार्किंसन सिंड्रोम है, ठीक है, और हमारे पास एडम सिंड्रोम है ये, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, कॉन्ट्रा इंडिकेशन है, कुछ खास खास बीमारियां हैं जिन बीमारियों में हम लोग कुछ खास दवाइयों को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, अदरवाइज क्या होगा, कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगे, दिक्कत हो जाती है। क्लियर है बातें? तो ये था हमारे पास लोकल एनेस्थीसिया, कुछ नहीं है, केवल यहाँ पे लर्न करना है, याद करना, उसके अलावा हमको कुछ नहीं करना है। क्लियर है? तो अगर ये चीज समझ में आ गई है तो अब हम समझ लेते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में, जो कि अपना गूगल प्ले पे अब आ चुका है और वहां से आप लोग किस तरह से फायदा उठा सकते हैं, आओ जानते हैं। तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है और चाहो तो डायरेक्ट कहां, प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो, यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.